हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IDFC First Bank के बारे में। देखिए फोर्टी सेवन रुपीज़ का शेयर है, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट आज हमें देखने को मिली है और ये गिरावट एक्चुअली में जायज़ भी है। इसके बारे में मैंने पहले भी कहा था कि वोडाफोन का कोलैप्स होना इनके लिए नेगेटिव ज़रूर साबित होगा। उसके अलावा दो तीन और चीज़ें हैं जो इस शेयर को पुल डाउन कर सकती है। वीडियो में हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि खरीदारी का मौका यहाँ पर बनता है कि नहीं, जिन्होंने खरीदारी करके रखी है उनको क्या करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो IDFC First Bank forty seven rupees का शेयर, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट आज यहाँ पर है। एक महीने में लगातार टूटा है, बारह परसेंट की भयंकर गिरावट है और ये गिरावट रुक नहीं रही है। फिफ्टी फोर रुपीज़ से लगातार टूट रहा है। जैसे इनके जून क्वार्टर के रिजल्ट्स आए थे, छह सौ तीस करोड़ का नुकसान दिखाया था इन्होंने, तब से तब से ये कंपनी का शेयर, ये बैंक का शेयर उतना पॉजिटिव आउटलुक में नहीं नजर आ रहा है। एक साल में 66% का ग्रोथ है, अच्छी खासी रफ्तार थी। सत्ताईस रुपए से शेयर सत्तर के करीब पहुंचने की कगार पे था, लेकिन टूट के बिखरा, पचास रुपए के करीब पहुंचा, लेकिन संभलने की बढ़िया कोशिश थी इसकी। दोबारा तेजी दिखाई, साठ के करीब पहुंचा, लेकिन उसके बाद की जो गिरावट है वो बड़ी गिरावट है और इस गिरावट में घी डालने का काम किया है। इनके क्यू वन के रिजल्ट्स आए, छह सौ तीस करोड़ का नुकसान हुआ, वोडाफोन आइडिया का कोलैप्स होना, तो ये सारी चीज़ें एक साथ होना इस बैंक के लिए अच्छा साबित बिल्कुल भी नहीं हुआ। लार्ज कैप शेयर है, तीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। एनएसई में अगर हम देखें तो तकरीबन चार करोड़ के आसपास का इसका वॉल्यूम ट्रेड नज़र आ रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास thirty six point fifty six percent की होल्डिंग है, फिफ्टीन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट की होल्डिंग एफ आई के पास है, थ्री पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड, zero point forty five percent की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पर ओन कर रही है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सोलह म्यूचुअल फंड और एक सौ अस्सी जितने एफ आई का पैसा लगा है। और तो और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में क्लोवर डेल इन्वेस्टमेंट है, सेवन पॉइंट सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग है उनके पास और इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग भी ट्वेंटी पॉइंट नाइन्टी सेवन परसेंट है। देखिए, डिविडेंड आखिरी बार दो हज़ार अट्ठारह में पे किया था, उसके बाद इन्होंने कोई डिविडेंड पे नहीं किया है। देखिए, सबसे पहली जो वजह तो आई थी वो तो इनके रिजल्ट अच्छे नहीं थे, छह सौ तीस करोड़ का इनको नुकसान हुआ तो गिरना लाजमी था। दूसरी जो वजह थी कि भैया वोडाफोन आइडिया का जो कोलैप्स हुआ उसमें IDFC First Bank की अगर हम बात करें तो उसका भी एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट आप कह सकते हैं कि इसमें है। यस बैंक और IDFC First Bank दोनों के लिए यहाँ पर खतरा मंडरा रहा था और ये इनकी ऑर्डर बुक का काफ़ी बड़ा हिस्सा है। आप देखेंगे तो IDFC First Bank का जो एक्सपोजर है उनकी कुल ऑर्डर बुक का टू पॉइंट नाइन परसेंट है, तो ये बहुत बड़ा एक्सपोजर माना जाता है।
तो यही वजह है कि इनकी ऑर्डर बुक का तकरीबन तीन परसेंट का जो एक्सपोजर है वो यहाँ पर डूबना सक डूब सकता है या डूबने के कगार पर है, ऐसा यहाँ पर माना जा रहा है। तो ये एक दिक्कत की बात ज़रूर है IDFC First Bank के लिए। उसके अलावा अगर हम देखें तो IDFC First Bank की जो रेटिंग है, इंडिया रेटिंग जो है, उन्होंने IDFC First Bank की डेट इंस्ट्रूमेंट रेटिंग है वो करी है A A minus plus with negative outlook. तो ये भी अच्छी बात नहीं जब आपकी रेटिंग को भैया नीचे रखा जाता है वो भी नेगेटिव आउटलुक के साथ, तो डेफिनेटली एक नेगेटिव पॉइंट यहाँ पर साबित ज़रूर होता है। देखिए, India rating and research has affirmed IDFC First Bank debt instruments rating at AA minus with a negative outlook. तो कहीं ना कहीं ये चीज़ प्रॉब्लम करती है किसी भी कंपनी को जब उनकी रेटिंग को भैया नीचे रखा जाता है। Negative outlook reflect assets quality challenge that could persist on account of COVID-19, specially IDFC First Bank में जो नेगेटिव रेटिंग है वो एक चीज़ को रिफ्लेक्ट करती है कि भाई जो असेट्स क्वालिटी है वो यहाँ पर दिक्कत पहुंचा सकती है। हावेवर अगर देखें तो बैंक ने डेफिनेटली 5000 करोड़ का फंड रेजिंग यहाँ पर ज़रूर किया है, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन दूसरी तरफ इनका जो रिटेल पोर्टफोलियो है, इंडिया रेटिंग ने यह भी कहा है कि retail portfolio where 46.70% loan remain unsecured in nature may witness high credit loss. तो ये है कि भैया जो इनका रिटेल पोर्टफोलियो है वो भैया 46.70% का अनसिक्योर्ड है, जो दिक्कत की बात है यहाँ पर। और यही वजह है कि शेयर लगातार आपको टूटता हुआ नजर आ रहा है। IDFC First Bank technical rating अच्छी नहीं है, टूटने की कगार पर है और नीचे की तरफ शेयर जा सकता है। और हाँ, एक चीज़ ये भी है कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने खरीदारी करने की सलाह दी है, साठ रुपए का टारगेट रखा है यहाँ पर IDFC First Bank के लिए। According to Money Control user 89% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 8% लोग बेचने की बात कर रहे हैं, 3% लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत दे रहे हैं। उसके अलावा अगर हम एक और चीज़ देखें तो अगस्त महीने में बिकवाली के ट्रेड्स नज़र आए हैं। शिखा होरा जो डेजिग्नेटेड पर्सन है इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी में देखा जाए तो three lakh sixty eight thousand shares बेचे गए हैं। उसके अलावा एक और ट्रांजेक्शन है one lakh eighty five thousand shares का जो बिकवाली के हैं। इससे पहले के जून महीने के जो ट्रांजेक्शन थे वो खरीदारी के थे, जो अच्छी बात थी, लेकिन अगस्त में दो ट्रांजेक्शन हुए हैं वो बिकवाली के हुए हैं। रेवेन्यू में डेफिनेटली मैं मानता हूँ कि अच्छी खासी रफ्तार आई है, सोलह हज़ार करोड़ तक के इनके रेवेन्यू पहुंचे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन दिक्कत आ गई यहाँ पर प्रॉफिट में। हालांकि 2021 का जो फाइनेंशियल ईयर था वो बहुत अच्छा था, चार सौ पचासी करोड़ के आसपास का मुनाफा था इनको, लेकिन 2022 के पहले ही क्वार्टर में 630 करोड़ का कंपनी को, बैंक को नुकसान झेलना पड़ रहा है, जो कि अच्छी बात तो नहीं है। बड़ी मुश्किल से ये बैंक पॉजिटिव में आया था, पिछले दो सालों से लगातार नुकसान हो रहे थे।
एक हज़ार नौ सौ करोड़ और दो हज़ार नौ सौ करोड़ के बड़े नुकसान थे, लेकिन बड़ी मुश्किल से पॉजिटिव में आया था। लेकिन अब फिर से एक और ख़राब क्वार्टर इस शेयर को तोड़ने का काम कर रहा है। एक और चीज़ है जो कि पॉजिटिव नहीं है, वो है इसका पी रेशियो, 63 का पी रेशियो है, जबकि सेक्टर पी 26 का है। तो काफ़ी हाई रेशियो के ऊपर भी शेयर ट्रेड कर रहा है। गिरावट में डेफिनेटली शेयर का जो पी रेशियो है वो भी कम होता हुआ नजर आएगा और 18% एनालिस्ट जो है वो यहाँ पर खरीदने की सलाह दे रहे हैं। खरीदने का अभी भी सही वक्त है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, ये कहना है टिकर टैप का। ओवरऑल बात करें IDFC First Bank की, देखो मुझे ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए पसंद आता ज़रूर है, लेकिन जैसे ही रिजल्ट्स ख़राब आए थे उसी दिन मैंने वीडियो बनाकर ये भी कहा था कि देखो अब खरीदारी करने की ज़रूरत नहीं है, अब खरीदारी यहाँ पर नहीं करनी चाहिए क्योंकि शेयर टूटने की कगार पर है और टूट सकता है। और उस ख़राब रिजल्ट के बीच में वोडाफोन आइडिया का कोलैप्स होना और इसके साथ साथ इंडिया रेटिंग्स का भैया इनकी रेटिंग को गिरा देना, ये कहीं ना कहीं शेयर को और ज़्यादा कमज़ोर करने वाली चीज़ है। IDFC First Bank definitely मुझे लगता है कि पैंतालीस रुपये से नीचे जा सकता है आने वाले दिनों में। खरीदारी के मौके 40 से 45 के बीच में ज़रूर बनेंगे यहाँ पर, लेकिन खरीदारी करी है तो बेचने की ज़रूरत नहीं, बने रह सकते हैं। थोड़ी सी गिरावट है, थोड़ी और गिरावट आएगी, लेकिन रिकवरी भी यहाँ पर बहुत जल्दी लौटनी चाहिए मेरे हिसाब से। IDFC First Bank चालीस रुपये के आसपास मिले, हालांकि थो-, थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर पहुंच जाता है बुल बेयर मार्केट में तब शायद पहुंच सकता है। ये बुल मार्केट में तो भैया तेज़ी दिखा देगा, लेकिन बेयर मार्केट में चालीस रुपये तक भी ये पहुंच सकता है और वहां पर खरीदारी के मौके ज़रूर बनेंगे, तो नज़र रखिए। और दूसरी चीज़, किसी एक प्राइस पर बहुत सारे शेयर्स मत खरीद लेना, टुकड़ों में खरीदारी करना। ये सोच के खरीदारी करो कि भैया डाउन ट्रेड आई है तो देखिए लंबे वक्त से चल रही है, ये काफ़ी लंबे समय से ये डाउन ट्रेड चल रही है और अभी भी संभला नहीं है, तो ये सोच के खरीदारी करिए कि ये डाउन ट्रेड कहाँ रुकेगी ये तो किसी को पता नहीं है। तो ऐसे हालत में किसी एक प्राइस पर बहुत सारे शेयर्स नहीं खरीदने चाहिए, टुकड़ों में खरीदारी करोगे तो फ़ायदे में रहोगे। ये सोच के खरीदारी करो कि गिरावट में नीचे के लेवल पर भैया एवरेजिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी। IDFC First Bank long term के लिए डेफिनेटली मुझे ये शेयर पसंद आता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में जो सिचुएशन बनी हुई है वो इनके लिए अच्छी नहीं है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जो सेकंड क्वार्टर रहेगा वो इनके लिए अच्छा साबित हो और शेयर में दोबारा से तेज़ी लौट आए। अगेन खरीदारी करी है, बेचने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो पैंतालीस रुपये से खरीदारी की शुरुआत कर सकते हो। मतलब अगेन अगेन सुनिएगा, मैं शुरुआत वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। हज़ार खरीदने हैं, दो सौ खरीदो, वेट करो, चालीस पे पहुंचे और दो सौ ढाई सौ क्वान्टिटी ऐड करो, वेट करो, थोड़ा और नीचे जाए तो और क्वांटिटी ऐड करो। इस तरीके से खरीदारी करिए। किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स अगर खरीद लोगे तो हो सकता है कि नीचे के लेवल पर एवरेजिंग करने का बाद में आपको मौका ना मिले। ये सोच के खरीदारी करो कि अगर थोड़ी बहुत और गिरावट यहाँ पर गहराती है, सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब होती है, तो भैया नीचे के लेवल पर आपको एवरेजिंग करना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि लॉन्ग टर्म में रिकवरी आपको यहाँ पर ज़रूर लौटती हुई देखने को मिल सकती है। कम बैंक इतना बुरा भी नहीं है और उम्मीद करते हैं कि तेज़ी जल्दी लौटे। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.